हेलो फ्रेंड्स, देखिए इस वीडियो में जिस कंपनी के बारे में हम बात करने वाले हैं वो कंपनी हमारी एक पीएसयू कंपनी है। और पीएसयू जो है पिछले साल अगर आपने देखा हो तो सबसे ज़्यादा Return पीएसयू ने ही दिया है। और इसमें जो है अब फिर से इस साल भी पीएसयू बहुत शानदार Return हमें देने वाले हैं, क्योंकि भारत सरकार की जितनी भी नीतियां हैं वो पीएसयू के हित में आ रही हैं सारी की सारी। और इस कंपनी का अगर हम देखिए सीएजीआर देखें तो 10 सालों में 22% था, 5 सालों से 10%, लेकिन पिछले 3 साल से देखिए कितना शानदार बढ़ रहा है, 46 और 42% से बढ़ रहा है। आरओई बहुत शानदार हमेशा 20% से ऊपर रहा है और सेल्स ग्रोथ भी हमें बढ़ते हुए दिखाई दी है 18% से और प्रॉफिट ग्रोथ 19% से। तो कौन सी ये कंपनी है, क्या करती है, सब देखेंगे। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती है। देखिए अगर हम बात करें कंपनी पर कर्जे और रिजर्व की, तो कभी जहां पर कर्जा हुआ करता था चौंसठ अस्सी करोड़ तक का भी, वहां अब जीरो है कर्जा, एक भी रुपये का कर्जा कंपनी के ऊपर नहीं है। और जहां रिजर्व हुआ करते थे सात आठ हज़ार करोड़ के, वहाँ अब हो गए हैं 12,200 करोड़ के रिजर्व। तो रिजर्व हमें बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं, कर्जा हमें कम होता हुआ दिखाई दिया है। बात करें अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो बहुत शानदार शेयर होल्डिंग पैटर्न भी दिखता है हमें। इसमें अगर देखें आप तो जो प्रमोटर्स हैं हमारे, प्रमोटर्स के पास लगभग 51% है, एफआईआई के पास 17.36% और 25% से ऊपर की हमारे पास डीआईआई के पास होल्डिंग है। पब्लिक के पास सिर्फ 5% की है। बहुत ही शानदार शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें देखने मिलता है इस कंपनी में। और देखिए जो हमारे एफआईआई हैं लगातार स्टेक बढ़ा रहे हैं हमारे, और डीआईआई ने थोड़ा सा कम किया है, 30% हुआ करता था कभी, अभी 25% है और पब्लिक के पास सिर्फ 5% है। डीआईआई का सारा माल जो है वो हमारे एफआईआई ले जा रहे हैं। कॉन्ज और प्रोज की तो हम अगर कॉन्ज देखें तो इसमें पौने पाँच परसेंट पिछले 3 सालों में प्रमोटर होल्डिंग घटी है, लेकिन देखिए कंपनी डेप्ट फ्री हुई है, ये प्रोज है कंपनी का। और साथ ही साथ कंपनी जो है 43% का एक हेल्दी डिविडेंड पे आउट देती है हमेशा। कंपनी का नाम है हमारी BEL, जिसे हम जानते हैं भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के नाम से भी। और ये कंपनी अभी 100 रुपये पे आज ट्रेड कर रही है और ये हमारी जो है बिजली के सेक्टर में हमें कामकाज करते हुए दिखाई देती है। कि अगर हम कुछ की पॉइंट देखें तो आप देखेंगे, देखिए डिफेंस सेक्टर में भी काम करती है हमारी ये कंपनी और पीएसयू कंपनी है, पहले भी हम बता चुके हैं। साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक में भी काम करती है और बहुत ही शानदार इसका जो है हमें आगे दिखता है फ्यूचर, जिस कारण इसमें इन्वेस्ट किया जा सकता है। और अगर ऑर्डर बुक देखें तो देखिएगा आप पाँच सॉरी सत्तावन हज़ार करोड़ की ऑर्डर बुक है कंपनी के पास, सत्तावन हज़ार पाँच सौ सत्तर करोड़ की ऑर्डर बुक। बहुत तगड़ा ऑर्डर कंपनी को मिला हुआ है, अभी 2022 में रिसेंटली ही मिला है, तो बहुत अच्छा इन फ्यूचर कर सकती है। साथ ही साथ देखिए 300 किलो वोल्ट की जो लिथियम आयन बैटरी होती है उसका ये प्रोडक्शन करती है, जो सेमी ट्रक्स के लिए होती है। इसका भी ऑर्डर इसे मिला हुआ है, कितना, 8060 करोड़ का, 8060 करोड़ का इसे कॉन्ट्रैक्ट इसका मिला हुआ है।
डिफेंस सेक्टर से भी इसके पास देखिए ऑर्डर है ढाई सौ करोड़ के। तो बहुत शानदार कंपनी कर रही है हर चीज़, हर जो सेक्टर है भारत का, चाहे वो डिफेंस हो चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक हो, सब में कंपनी हमें कामकाज करते हुए दिखाई देती है। छोटी सी तो नहीं, मतलब अच्छी एक कंपनी है, तिहत्तर हज़ार करोड़ की कंपनी, और तिहत्तर हज़ार करोड़ में देखिए सत्तावन हज़ार करोड़ के तो इसको ऑर्डर ही मिले हुए हैं। डिविडेंड है डेढ़ परसेंट का, साथ ही साथ बुक वैल्यू सत्रह की है, और आर ओ ई और आर ओ सी देखेंगे तो हमेशा बीस परसेंट से ऊपर बना हुआ है। तो दोस्तों देखिए, इन्वेस्टमेंट की कोई सलाह है नहीं, क्योंकि हम इन्वेस्टमेंट की सलाह नहीं देते हैं। ये वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए था, इन्वेस्ट करना नहीं करना आपके ऊपर है। करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, और नहीं करना चाहते तो ना करें, अपनी एनालिसिस जरूर कर लें। लेकिन एक बार अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।